हेलो सोल फैमिली, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे, क्योंकि एनर्जीज बहुत ज़्यादा इंटेंस है, इसलिए ज़्यादा करके आप लोग का हालचाल पूछ रही हूँ। चलिए दोस्तों, जिन लोगों ने, जिन जिन ने भी आप लोगों में से चैनल के लिए कंसर्न दिखाया, उन सबको मैं बताना चाहती हूँ कि सक्सेसफुली चैनल जो है वो वापस से मिल गया। थैंक यू सो मच आप लोगों के इतने कंसर्न के लिए और इतना ज़्यादा कंसोल किया आप लोगों ने मुझे कि हाँ <laughs> मैम सब ठीक हो जाएगा और ये मतलब एक अच्छा लगता है ना, कनेक्शन फील होता है कि हाँ आप लोग कनेक्टेड हैं मेरे साथ। तो थैंक यू सो मच दोस्तों आपके इतने कंसर्न के लिए, इतनी केयर के लिए। और चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का वीडियो स्पेशली होने वाला है ऑब्वियसली ट्वेल्व ट्वेल्व पोर्टल के ऊपर, जहाँ पे मैं आपको लोगों को एनर्जीज चैनल कर रही हूँ एंड बहुत स्ट्रॉन्ग यूनियन एनर्जीज है, इसका भी आपको इशारा मिलेगा क्योंकि एक ड्रीम चैनलिंग भी बीच में है इसी वीडियो के अंदर, तो ध्यान से सुनिएगा। और बहुत एक स्ट्रॉन्ग इशारा मिला यूनियन के बारे में, तो ध्यान से सुनिएगा वीडियो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले एक बात दोस्तों, अगर आप करना चाहते हैं मेरे साथ कोई session बुक, तो मैं करती हूँ आप लोगों की twin flame, karmic and soulmate readings and other general readings. तो आप मुझसे कनेक्ट हो कर सकते हैं। नंबर आपको मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। साथ ही साथ मैं देती हूँ आप लोगों को counselling and guidance and meditations and inner work program also. तो आप किसी भी सेशन के लिए आके मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं एंड अपनी जर्नी पे एंड अपने कनेक्शन पे फुल्ली गाइडेंस ले सकते हैं, क्लैरिटी ले सकते हैं। तो एंड प्लीज़ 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 मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लीजिए, आईडी आपको मिल जाएगी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ फॉलो करिए। वहाँ मैं रेगुलर आप लोगों के लिए शॉर्ट रीडिंग्स लाती हूँ। तो चलिए दोस्तों अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जहाँ पे मैं करने जा रही हूँ पहले ड्रीम चैनल और उसके बाद में मैं आप लोगों को एनर्जी बताऊँगी, ठीक है? क्योंकि बहुत बड़ा शिफ्ट है ये, कोई छोटा मोटा शिफ्ट नहीं है, ह्यूज शिफ्ट है। तो इसको ऐसे ही हल्के में नहीं लेना, ठीक है? अपना फेथ एंड अपना ट्रस्ट बना कर रखना है यूनिवर्स के ऊपर आपको, क्योंकि एनर्जी जो है वो सच में ही बहुत ज़्यादा इंटेंस चल रही हैं फुल मून के टाइम से। फुल मून तो मतलब आपने भी कभी नोटिस किया है कि मैं बहुत ज़्यादा इन पे वीडियोस नहीं बनाती हूँ फुल मून न्यू मून के टाइम पर, लेकिन कभी-कभी जब अभी जैसे इस बार वाला जो फुल मून था, ये बहुत ज़्यादा इंटेंस रही एनर्जीज, मतलब बहुत ही ज़्यादा जो है एनर्जी बहुत ही अलग टाइप की डिप्रेसिव एनर्जी ऐसी क्रिएट हो गई। तो समटाइम्स हमको उसके बारे में बात करनी होती है ना? तो यही डिप्रेसिव एनर्जी या जो इंटेंस एनर्जीज है वो अभी तक भी कहीं ना कहीं वातावरण में है। हालाँकि अब इनका ज़ोर कम पड़ चुका है, ठीक है? अभी पिछले दो दिन तो बहुत ही ज़्यादा अटैक्स थे, लेकिन अभी रिलैक्स है, ठीक है? अभी थोड़ा ठीक है, फिर भी कोई ना कोई स्विंग्स ज़रूर आ रहे हैं, ठीक है? आपको लगेगा कि आप बार बार करके कहीं ना कहीं लो एनर्जी में थोड़ा थोड़ा जाने का कोशिश कर रहे हैं, लेकिन बहुत अगर अच्छी अवेयरनेस में आप लोग हैं तो आ, आप लोग अपने आप को संभाल लेंगे I know. तो इसलिए बहुत स्ट्रॉन्ग स्पिरिचुअल अटैक जो हो रहे हैं वो बहुत स्ट्रॉन्ग वाले हो रहे हैं। आप फील कर सकते हैं अपने पर्सन की स्ट्रॉन्ग पुल डेस्परेट एनर्जी, ठीक है? काफ़ी डेस्परेट एनर्जी में है आपके पर्सन। तो यहाँ पे मैं आपको यही बोलना चाहूँगी, तो बाहर से आवाज़ें आ रही थी, सो थोड़ा सा डिस्टर्बेंस क्रिएट हुआ, ठीक है? तो एनर्जी जो है वो ना काफ़ी हद तक ये जो पिछला दो तीन दिन का जो रहा जितना भी, उसके दौरान में एनर्जीज ना अभी तक भी हिली पड़ी है, उतनी स्टेबल हो नहीं पा रही हैं, ठीक है? मैं तो खुद, आपको पता है कल सब कुछ मैंने आपसे शेयर किया, तो मैं खुद भी बहुत बैलेंस करके चल रही हूँ, ठीक है? वो कहते हैं ना एक एक कदम, जैसे ह्यूज शिफ्ट है, बड़ा वाला शिफ्ट है, एंड इस बार का फुल मून इतना इंटेंस था, तो मतलब ऐसा हो रहा है कि जैसे एक एक कदम ना फूक फूक के रखना पड़ रहा है, ठीक है? तो आप भी अपनी एनर्जीज़ का ध्यान रखिए, और क्योंकि यूनियन के एनर्जीज़ हैं बहुत स्ट्रॉन्ग वाले, तो इसका रीज़न मैं आपको बता देती हूँ कि मैं बार बार आपको क्यों बोल रही हूँ। देखिए ड्रीम चैनलिंग है, ड्रीम से ड्रीम कह सकते हैं इसको, एक मतलब स्लाइट विज़न था या पता नहीं झपकी के दौरान ड्रीम था, एग्जैक्टली मैं भी नहीं समझ पाई उस चीज़ को। लेकिन आपने कभी जैसे छिपकली को अपने उस पर देखा है ना, लिजर्ड को दीवार पर, ऐसे आई होप बहुत सारे लोगों में से आपने देखा होगा कि मैंने तो अपने घर में देखा है, छिपकली को जो ज़मीन पे होती है, जब फ्लोर पे होती है ना छिपकली, नीचे आ जाती है, सन्नाटा होता है और ऐसा मतलब कोई नहीं होता है तब। तो आ, मैंने आ, मैंने एक आ, आपको बताया भी था कि मैं मुझे समझ नहीं आ रहा मैं इस ड्रीम को कन्वे कैसे करूँ, इस मैसेज को कन्वे कैसे करूँ, है ना। तो यहाँ पे मैं देखती हूँ फ्लोर पे आ, दो छिप लिजर्ड्स का यूनियन है ना, क्लियरली मतलब वो ज़मीन पर ही देखा मैंने। जो ज़मीन पे जैसे रेंगती हैं छिपकलियाँ तो रेंग के चलती हैं तो वैसे एक ज़मीन के ऊपर जो है छिपकलियों का यूनियन देखा और लिजर्ड्स का और वहीं पर एक थर्ड लिजर्ड भी है जो आ, मतलब उसको ऐसे कहेंगे जैसे क्लूलेस होके घूम रहा होता है किसी को आप कहीं से जैसे जैसे उसको किसी ने दूर छिटका के फेंका है और वो ना दूर छिटक के फिर वो कंफ्यूज सी है जैसे कभी इधर कभी उधर मतलब जाने की कोशिश कर रही है ठीक है? और यहाँ पे जो है मैंने क्लियरली तीन छिपकलियाँ देखी तो अभी भी यूनियन एनर्जीज बहुत स्ट्रांग है, लेकिन अभी भी कहीं ना कहीं से थर्ड पार्टी जो है वो आके अपनी नाक घुसा सकती है, ठीक है, अपना दखल दे सकती है या दखल देने की कोशिश कर सकती है, क्योंकि वो जो तीसरी छिपकली थी, तीसरी लिजर्ड थी, वो बहुत हड़बड़ाई हुई, जैसे कंफ्यूज होते हैं ना समटाइम्स वो कर रही है कोशिश कि वो इन दो छिपकलियों की साइड आने की कोशिश कर रही है, फिर फिर इधर से मुड़ के जा रही है, दूसरी साइड जा रही है, फिर वापस से इधर उधर कंफ्यूज सी डोल रही है वो मतलब घूम रही है और ऐसा कुछ मतलब सीन था। ठीक है तो नो डाउट यूनियन की एनर्जीज है, लेकिन अभी भी आप थर्ड पार्टी के वजूद से इनकार नहीं कर सकते हो, स्टिल दे आर देयर, ठीक है। तो अभी ना मैं यहाँ पे आप मैं आप कोई भी ये ना समझे कि कोई डराने की कोशिश कर रही हूँ या किसी, मैंने जो देखा वो एग्जैक्टली आपको बता दिया, बिल्कुल एज इट इज़ आपको बता दिया, ठीक है। अभी इसमें से अगर और कोई मैसेज आप लोग ड्रॉ कर सकते हैं अपने लिए तो वो कर लीजिएगा, ठीक है। तो लेकिन मैंने जो देखा और जो मुझे समझ आया वो यही है कि अ, अभी भी आ, मतलब बहुत सारे लोगों को जो मैंने कुछ दिन पहले भी बोला था कि if your person is asking for intimacy, तो अभी भी ये बात याद रखिएगा कि पूरी तरह से जिसको हम कह सकते हैं कि थर्ड पार्टी से एकदम कट द नॉट वाला हो गया, नहीं, वैसा अभी नहीं हुआ है। हाँ, उनके एनर्जी से डीएम अपनी एनर्जी खींचने लग गए हैं वापस अपने, they are taking back their charge, ठीक है। वो जो चार्ज उन, उन्होंने पूरा अपनी थर्ड पार्टी को दे के रखा था ना, वो अपना वापस लेना स्टार्ट हो गए हैं। ये ज़रूर एक अच्छी बात है, लेकिन अभी हम आप उसको लेके इतना निश्चिंत हो नहीं सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे जो हम बात कर रहे थे कि अगर आपका पर्सन आए या कांटेक्ट करें तो अपनी इमोशनल हेल्थ का ध्यान ज़रूर रखें, ठीक है, क्योंकि फिर आप हिल सकते हैं, क्योंकि बहुत मुश्किल से आप बैलेंस करके चल रहे हैं। जो परमानेंट यूनियन आएगा उसका अभी आगे बताती हूँ।
क्योंकि परमानेंट यूनियन भी आ रहे हैं, पर्सन मैच्योर होके फुल्ली मैच्योर एनर्जी के साथ भी आएँगे, ठीक है। ये उनकी बात हो रही है जो आके आपसे इंटीमेसी डिमांड करेंगे या मिलने का डिमांड करेंगे, ठीक है। आप पर्सन की स्ट्रॉन्ग एनर्जी पिक करेंगे। तो यहाँ पे काम क्या है आपका, अपनी इमोशनल हेल्थ का ध्यान रखें और अपने ऊपर फोकस रखें, ठीक है। अपना फोकस अपने ऊपर ही रखें। और अगर ये यूनियन आपका अच्छे से परमानेंट यूनियन है एंड आपको खुद को पता होता है कि आप किस टाइप के एनर्जीज़ में हैं, क्या आप उस टाइप की एनर्जीज़ में हैं कि आप परमानेंट यूनियन अट्रैक्ट कर रहे हैं, ये आपको खुद को सबसे अच्छा पता होता है, ठीक है। क्योंकि अपनी एनर्जीज़ को देख के आप समझ सकते हैं कि क्या ये जो आने वाला जो कम्युनिकेशन हो रहा है या ये जो यूनियन साइन हो रहा है ये क्या सच में परमानेंट है या फिर ये जस्ट एक कम्युनिकेशन टाइप आ रहा है आप लोग आपके लिए। तो परमानेंट अगर यूनियन होगा तो आपको वो पर्सन जो आएगा वो पहले की तरह इमेच्योर एनर्जीज में नहीं लगेगा, स्टेबल लगेगा, ठीक है। एक तो उनकी एनर्जी स्टेबल होंगी, आ, मतलब ऐसा आना जाना जैसा नहीं, मतलब कैसे समझाऊँ आपको, स्टेबल एनर्जीज समझ लीजिए कि थोड़े अवेयरनेस में लगेंगे वो आपको, अ, मतलब अच्छे से अवेयर लगेंगे वो आपको, आपके कनेक्शन को लेके एंड अपनी पावर को लेके, अपनी डिविनिटी को लेके वो काफ़ी ज़्यादा आपको ऐसा लगेंगे जैसे वो बहुत स्टेबल एनर्जीज में है। वो जो एक डिस्टॉर्टेड मस्कुलिन का एक ट्रेट होता है ना कि फिर ये कहना, फिर उससे मुकरना, फिर ये कह देना, फिर उससे मना कर देना, फिर उससे पलट के कोई और बात कर देना, मतलब बहुत फ्लक्चुएट होती है उनकी एनर्जी। लेकिन अगर परमानेंट यूनियन है तो वो स्टेबल होगा, ठीक है। तो पहले से मैच्योर एनर्जी होगी उसकी। और आ, क्योंकि ये बहुत पक्का है कि बहुत सारे यूनियन आएँगे ही आएँगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपने क्या करना है, इस चीज़ को समझना है, पकड़ना है और अकॉर्डिंगली बिहेव करना है आपको, ठीक है। क्योंकि सच में ही नेक्स्ट लेवल एनर्जीज है। अगर आप अलाइनमेंट में रहेंगे तो it will be good for you and your connection, ठीक है। ज़्यादा uh, जो है ज़्यादा लोगों के संपर्क में आने से बचें इस टाइम पर, ठीक है। और जितना ज़्यादा हो सके उतना मेडिटेटिव रहें, बस अपने मेडिटेटिव मोड में रहें, अपनी इमोशनल हेल्थ का ध्यान रखें, ठीक है। और और तो मतलब वही सब है कि जैसे मेडिटेशन करिए ज़्यादा, अपनी हीलिंग पे फोकस हो जाइए, ठीक है। मैनिफेस्टेशन आप अच्छा कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि आजकल एनर्जीज हिली पड़ी हैं तो इसलिए इस टाइम पर आप मैनिफेस्टेशन पे थोड़ा कम फोकस रहिएगा। क्योंकि आ, मैं ये नहीं कह रही हूँ मैनिफेस्टेशन बुरी चीज़ है या मैनिफेस्टेशन आपको नहीं करना, ये तो है ही, मैनिफेस्टेशन के ही होते हैं पोर्टल तो। लेकिन क्योंकि अगर आप जो है नेगेटिव एनर्जी के साथ मैनिफेस्ट करने बैठते हैं तो फिर आप बहुत कुछ गलत मैनिफेस्ट कर लेते हैं। अब जैसे मुझे आजकल फील हो रहा है कि मैं कहीं ना कहीं मेरा बहुत फ्लक्चुएशन आ रहा है एनर्जी में, मैं फील कर रही हूँ, ठीक है। ऐसे में मैं अपना सारा जो भी मेरे मैनिफेस्टेशन टेक्निक्स होते हैं उनको साइड में कर देती हूँ, क्योंकि बहुत स्ट्रांगली वर्क करते हैं एंड आपके नेगेटिव चीज़ें भी आपकी तरफ जो है हो जाती हैं अट्रैक्ट, ठीक है। तो इस चीज़ का आप बिल्कुल ध्यान रखिए, ठीक है। वो नेगेटिव वर्क कर जाती हैं आपके लिए, नेगेटिव मैनिफेस्टेशन हो जाता है कई बार। अगर आपके पर्सन का आपको ख्याल आ रहा है, बहुत ज़्यादा एनर्जी पिक हो रही है, बहुत ज़्यादा आपको लग रहा है कि they are craving for you, searching for you, तो वहाँ पे आप वननेस में फ़ील करें, ठीक है। कभी भी ये अपने आप को पहली बात तो सेपरेशन में नहीं समझना है, और ख़ास तौर से ऐसे पोर्टल्स के टाइम होते हैं ना, वैसे टाइम पे हर सोल को ब्लेस करके बस ठीक है, और अपने पर्सन का अगर आ रहा है तो वननेस में रहिए सिर्फ, ठीक है। अपना यूनियन मैनिफेस्ट करिए, वो इम्पोर्टेंट होता है, है ना। अगर आप कर सकते हैं तो वो मैनिफेस्ट करिए। और मैंने बोला ना कि अभी जैसे नेगेटिविटी का अगर आप आप कॉन्स्टेंट देखिए, अपना आपको खुद को पता होता है। जैसे मैंने अपने खुद के बारे में ऑनेस्टली बताया ना आपको कि मेरे एनर्जी आजकल हिली पड़ी है, ऐसे आपको भी पता है। तो ऐसे आप देखिए उस टाइम पे, जैसे आजकल के दिनों में अगर आपको बहुत नेगेटिविटी ज़्यादा टाइम अगर आपके ऊपर नेगेटिविटी हो रही है हावी, तो आप उस टाइम पे मैनिफेस्टेशन को थोड़ा होल्ड पे रखिए, ठीक है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपकी खुद की एनर्जी अच्छी हो तो मैनिफेस्ट आप ज़िंदगी में कभी भी करते हैं, किसी भी टाइम पर करते हैं, ठीक है। तो लेकिन उस टाइम पर आपने क्या करना है, उस टाइम पर आपने अपने एनर्जीज़ को ज़्यादा करके स्टेबलाइज करना है मेडिटेशन करके, और ताकि मैनिफेस्टेशन तो एक साइड में, लेकिन कम से कम हीलिंग का फ़ायदा तो आपकी बॉडी को, माइंड बॉडी सोल को मिल सके, ठीक है। तो कम से कम हीलिंग तो आपकी अच्छे से हो सके, तो इसलिए आपने ये थोड़ा सा आई होप मैं समझा सकी हूँ आपको, ठीक है, क्योंकि मैं खुद भी यही करती हूँ। अभी आज जैसे पिछले दो दिन से अटैक हो रहा था, ठीक है, चैनल पे अटैक हो गया, तो मैंने क्या किया था, जब कल दिन में आप लोगों से बात की थी पार्क में बैठ के, तो मैंने बोला था ना कि मैं सरेंडर कर देती हूँ इस चीज़ को। अभी मुझे मैंने मैंने अपने सारे हाथ पाँव मार के देख लिए, ठीक है, रात से कर रही थी, और फिर उसके बाद मैंने बोला कि ओके आई विल सरेंडर, और मैंने सरेंडर किया। उसके बाद मैंने उसको ता, ताकि उसका ख्याल मुझे बार बार ना आए, तो उसके लिए क्या किया कि आ, उस ख्याल को साइड में करके फिज़िकल वर्क ज़्यादा से ज़्यादा किया, ठीक है। बहुत सारे बहुत सारे कपड़े धोए, एंड मैं मशीन से वॉश नहीं करती हूँ, वो टॉवल बेड शीट्स वगैरह करती हूँ, बहुत काम फैलता है मशीन का तो मैं जो हमारे रूटीन जो कपड़े होते हैं वो मैं हैंड वॉश करना पसंद करती हूँ, हाथों से धोना पसंद करती हूँ। तो वो मैंने किया तो वो फिज़िकली भी बहुत अच्छा रहता है मेरे लिए और मतलब क्या होता है, बहुत सारे कपड़े धो दिए तो और अपनी अलमारी वगैरह को अच्छे से डिक्लटर कर दो, ठीक है? तो ऐसा कर सबको यहाँ थॉटलेस रहता है इंसान एंड वो शाम होते होते आई मुझे वो जो हेल्प चाहिए थी, नीडेड थी, जो मिल नहीं पा रही थी, वो हेल्प भी जाने कैसे मिल गई और फिर वो ठीक भी हो गया, ठीक है? तो चीज़ें हो जाती है। समटाइम्स आपको लेट गो करना पड़ता है उस चीज़ को। आप वहाँ से अपनी वरीड एनर्जीज़ को हटाएँगे तभी तो कुछ पॉजिटिव वहाँ वर्क कर पाएगा, ठीक है? तो ये चीज़ है जो छोटी सी टिप है, <laughs> मैंने जो आजमाती हूँ वो मैं बताती हूँ, ठीक है? तो बहुत सारा काम किया, फिज़िकल वर्क किया, तो ध्यान अपना हट जाता है वहाँ से। और ये ट्रिक आप भी आजमाइएगा। और जब कभी बहुत डिप्रेसिव एनर्जीज हो, कुछ ऐसा हो चुका होता है, वहाँ पे बैठे रहने से आप सोचोगे, आप किसी ना किसी काम में लग जाओ तो वो लेट गो हो जाता है और फिर उसका सोल्यूशन आप देखेंगे ऑटोमेटिकली निकल आता है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं ख़त्म करती हूँ। थैंक यू सो मच दोस्तों, बाय बाय, और मिलते हैं अवेकन सोल पर। चैनल आ गया है, मैं वीडियो डालूंगी। थैंक यू सो मच दोस्तों, बाय बाय।